हलो प्रेंट्स कैसे हैं आप लोग इसमें हम लोगों का करड़ी और गादांग चला आदा मुलब सर्ट साविंडी से चला आदा और इसमें हम लोगों इस अरिके से इन्पाइनाइट तक जाता लेता है जब कवें इस टाइप के कुष्षन आए और दिखे कि मतला को सिरीज के नुमा जल्दा है अगर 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 इसका रूट जाएगा तो देखो यह क्या हो जाएगा अगर एक्सीपाइक इस रूट तू तू कि रूट आप ऑज इससे रूट फू हो जाएगा इस से की रूट आप और इस तरीके से इंफाइनाइट जी किछता जाएगा इसमें तो कोई डांट ने होना चाहिए ठिक आप हम therapists कर देते हैं ठिक और जब यह हम लोग führen कर देंगे उसका मरना मनतब x की पार शिथा हो जाएगा जब यह 10पार x हो जएगा तो दोका भी क्यों करेंगे दोका किने प्यतना होता है हाट और यह इससे 4 कट जाएगा धट जाएगा कि नहीं कट जाएगा जब यह यह कट जाएगा तो इसका मतलब यह हो जाएगा यह तो हमारा चला गया root 2 cube root of 4 root 2 cube root of 4 इस तरीके से infinite तक चला जाएगा ठिक जब इतना हो जाएगा अच्छा बिया देखो क्या यह फुरा वही अभी X ही तो है इसमें तो कोई परिवर्तन नहीं हुआ यह तो हमारा X ही है अच्छा यह हमारा लिखा हुआ है X power 6 इसको तो आट पन 40 X power X ठिक इतना तो आप लोगों में कर लिए आओगा नहीं आट च्छा को 32 होता भी है 5 नहीं है यह 4 लिखा हुआ तो आट च्छा को 32 अधर वाए इस X से जहां से 6 कर जाएगा 5 आ जाएगा X power 5 इसको 32 X की power 5 इसको अच्छा क्या 32 को 2 पावर 5 लिख सकते हैं कि नहीं लिख सकते हैं 2 पावर 5 तुमिया देखो जब पावर बराबर होती तो बेस भी इक्वर होते हैं इसका मनद अब X स्कुल 2 हो जाएगा 2 X स्कुल 2 यह भी आप लोगों का आंसर हो जाएगा अब देखिए हमाना अगला मुस्टन लिखा हुआ है X स्कुल 2 Q रूट आप A प्लस रूट A स्कुल 2 प्लस B Q प्लस A माइनेर A स्कुल 2 प्लस B Q का Q रूट जब यह इस टाइब को कुश्टन आते हैं देखो हमने इस सुलूसर ही बताया हुआ है कि हमेशा ना तो सारे कुश्टन सरल होते हैं कि मतलब बहुत जल्दी हो जाएग और ना ही बहुत सारे कुश्टन ऐसे होते हैं कि मतलब बहुत जादा लंबे हो कुश्ट तो कुश्टन ऐसे होते हैं जिसमें एक मिनेट भी टाइम लगता है और कुछ कुश्टन ऐसे होते हैं जिनको देखते हैं यह आंसर दे दिया जाता है तो यह जब लिखाए क्यों क्या करें दोनों तरप का क्यूप करते हैं जब यह क्यों कर देंगे तो क्या हो जाएगा ठीक, अच्छा, इधर का जब Q करेंगे तो A plus B का whole Q हो जाएगा अब यह A plus B का whole Q का फार्मूला हमने भीज़गर इतने पढ़ाया हुआ है तो यह भीज़़ा क्या हो जाएगा A Q मतलब यह इसको इधर से लिख लेके X Q A plus root A square plus B cube ठीक, A cube हो गया क्योंकि देखें, यहाँ पर Q root लगा हुआ है Q root लगा है तो इसका मतलब यहाँ से root head, Q root head जाएगा plus B cube मतलब A minus A square plus B cube ठीक, plus 3A भी होता है तो भी आप plus 3A भी कर लिजिए plus 3Q root A plus A square plus B cube ठीक, इन्टू A minus A square plus B cube ठीक, और यह भी हाँ Q root हो जाएगा अच्छा यह तो A cube plus B cube plus 3A भी होगा इन्टू A plus B भी जो होता है अच्छा A plus B का मतलब क्या यही है कि नहीं है इसी को तो A plus B भी बोलते हैं जब यह इसी को बोलते हैं तो क्योंना इसकी जिगापर इक दू एक्स कर दिया जाएं ठीक, आप देखो यहाँ क्या इससे यह कट जाएगा कि नहीं कट जाएगा तो यह कुछ कट जाएगा एक plus का एक minus का इसका मतलब एक्स क्यूब, एक्सक्राइटू, टू ए, प्लस, आप देखो भी यह, यह भी लिखा हुआ है ऐसा दोनों के रूट में तो सहीन चीजी लिखी हुई है लिखी है कि नहीं लिखी है तो क्योब रूट लगा रहने देते हैं, अज शबको अंदर कर देते हैं इना कि यहां प्लस प्लस ऑधिंस भी बन जाएगा यह तो बनेगा एक्स भी लेख ली है कि पर कि और यह यहां कि यहां प्लस माइन के स्वाइब प्लस एक दूर में प्लस यहोग है या नहीं है कि हमने यह बोला अंदर देखो अगर पूरे में रूट क्यूब रूट लगा दिया उससे तुक्त पर्क नहीं पड़ेगा अब यह देखो यह प्लस बी ए माइस मतलब रूट ए स्क्वाइर प्लस बी क्यूब जो है उसको हमने भी माल लिया ठीक जैसे वह यहां पर इस तरीके से हो जाएगा और हमको देखें आंसर की तलब भी द्यान लगना है कि आंसर क्या रहा है तो यह बहुत प्लस थी एक्स अब भाइया इसको ओपेंग करेंगे यहां पर बी क्यूब बचा और जब बी क्यूब बचा है तो बी क्यूब का मतलब क्या हो जाएगा वन मिनुट यहां भी माइनस का बी क्यूब हो जाएगा यह माइनस का BQ हो जाएगा और BQ का मतब माइनस भी हो जाएगा तो यह भी यह हो जाएगा 2A माइनस 3 BX इधर क्या हो जाएगा XQ इसको भी यह इधर ले आए क्योंकि उसी की वैलू चाहिए थे XQ प्लस 3 BX तो यह हो जाएगा XQ 2A तो यही आप लोगों का आंसर हो जाएगा यह देखिए बहुत अच्छा कुश्चन है और यह कुश्चन एक बार नहीं कई बार एक्जामों में आया हुआ है अब देखिए बिया कुश्चन नम्बर 3 लिखा हुआ है X इसकोर 2 Q रूट आप 5 प्लस 2 वैलू आप लोगों से किसी पूछना X क्यूग माइनस 6 X एस्पायर प्लस 2L X माइनस 13 जब कभी वैया ऐसे वैलू पूछता है तो हम लोगों क्या करना पड़ेगा इस 2 को इदर ले आएए जब वैया इस 2 को इदर ले आएंगे तो X माइनस 2 X बार 2 5 का क्यूब लूप यह तो हो जाएगा ठीक अजब दोनों तरव का क्यूब कर देते हैं तो भी यह इसका अगर क्यूब करेंगे तो इसका भी क्यूब करना पड़ेगा ठीक तो भी इसका होल क्यूब उबिन कर लेदे ठीक, अभी या इधर क्या हो जाएगा, फाई हो जाएगा, ठीक, आप देखो जिया, इसकी multiply कर लेते हैं, जब यह multiply करेंगे, क्यूंकि हमको जो जो चाहिए, को जिखनी चाहिए, एक्स क्यू, माइनस ए, तीम दूमी छे, माइनस का, 6, एक्स स्क्वायर, और माइनस माइनस प्लस, तीम दूमी छे दूमी 12, एक्स, बरावर 12, ठीक, अच्छा, आप आप लोग ध्यान से देखिए, हमको जो चीट चाहिए, वो चीट यहाँ पर रख लेते हैं, पहले, तो दे प्लस का, तो एक्स, कितना किया, अच्छा, यह बताइए, यहाँ पर कितना है, माइनस का, 8 है हमारे पास, लेकिन चाहिए कितना, माइनस का, 30, तो इसका मतलब भीया, यह है, कि माइनस का, 8 तो पहले से था, तो भीया, माइनस के, 5 इदर जोल दिये, तो 5 और माइनस 5 इदर भी जोड दिये, ठिक, जैसे भीया ये किया, तो ये हमारा बन गया, x cube, minus 6x square, plus 12x, minus 13, is equal to 0, क्या आप लोगों को समझ गया या नहीं आया, आप देखिये भीया, जैसे x is equal to लिखा है, root 2 plus 1, अपान root 2 minus 1, ठिक, x minus y is equal to, root 2, value जो आप से पूछ रहा है, x square plus y square की value पूछ रहा है, देखिये भीया, इस टाइक के पुस्चन में पहले x square slice कर लेते हैं, मतलब परमेही करन कर लेते हैं, तो बहुत जो परमेही करन करना होगा, इसका मतलब x is equal to हो जाएगा, अच्छा परमेही करन में हमने starting में पहले वीडियो में बताया हुआ था, बताया हुआ था कि यहां पर अगर root 2 minus 1 है, तो root 2 plus 1 से उपर नीचे multiply कर दीजिए, तो बहुत जब आप root 2 plus 1 से उपर नीचे multiply करेंगे, इसका मतलब उपर बन जाएगा root 2 plus 1 का whole square, और नीचे विया root 2 का square कितना होता है, 2 होता है, और 1 का square, 1 होता है, तो 2 में से 1 गया, 1 ही बचेगा, तो इसको लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो इसको बिया कर लेते हैं, तो कितना जाए 2 plus 1 plus 2 root 2, यह तो हो जाएगा, इसका मतलब यह यह हो गया, 3 plus 2 root 2, यह value किस की आदे x की आदे, ठिक, जब यह value x की आदे, तो x की value यहाँ पूट करेंगे, y की value आजाएगे, उनकि हमें square करना है, और square करने के लिए, उनको दोनों की separate value चाहिए, तो वह यह अच्छा चलो x का square भी कर लेते हैं, लगे time, अच्छा x square अगर करेंगे, तो क्या हो जाएगा, 3 plus 9 plus 2 दूनी, 6 दूनी, 12 root 2, इसका मतब एगा, 9, 8, 17, plus 12 root 2, यह बोले राटा, ठिक, यह value यहाँ पूटप कीजिए, ठिक, तो वह जब यह value यहाँ पूटप करेंगे, और इसको उधर भेज दे, right side, या y को इधर भेज दीजिए, तो x माइनेस हो जाएगा, x माइनेस 4 root 2 square to y हो जाएगा, ठिक, अब यहाँ इसकी value पूटप कर दीजिए, तो 3 plus 2 root 2 minus 4 root 2 square to y, इसको बज़ा simplify कर लीजिए, तो 3 minus 2 root 2 का whole square square to y, ठिक, अलाग देखिए, इसको अगर हम लों करते, x square to 1 upon y करके कर सकते थे, लेकिन हमने direct basic ही बताया हुआ है, अलागे आप लोगों को direct भी आना चाहिए, तो भी याद देखो, इसका square कम ठीजिए, तो 9 plus 8 minus 3 minus 6 minus 12 root 2, बराबर, y square, मनलब 9, 8, 17, 17 minus 12 root 2, ठिक, यह बज़ा किसके एक पॉल आ गया, y square के एक पॉल आ गया, वेट वाया, अब यहां x square plus y square रख दीजिए, तो दोनों यहां कट जाएंगे, किने कट जाएंगे, x square plus y square is equal to 34, इस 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 योग आनसर, क्या यह बास समझ में नहीं आई, क्या कि बज़ा x square plus y square is equal to 34 के से आगे, तो इनको इनको प्लस कीजिए, तो माइनस का 12 root 2, प्लस का 12 root 2, तो यह दुनों का डिजाएंगे ना, अब देखिए, जैसे हमारा अगला सवाल लिखा हुआ है, 3 की पावर a, is equal to 9 की पावर b, is equal to 27 की पावर c, value किसके निकालना है, 1 upon 3a, plus 1 upon 2b, plus 1 upon 4c, is equal to 25 upon 24, a की value find गरनी, लोगो का इस टाइप के जब सवाल होते हैं, तो इनको पहले same base पर बना लिया जाता है, जब same base पर बना लिया जाता है, इसका मसलब यह हो गया, 3 की पावर a, is equal to 3 की पावर 2b, is equal to 3 की पावर 3c, क्या यह समझ में आई या नहीं इसमें तो कोई डाउप नहीं है, देखो या, 3 की पावर 3 कितना होता है, 27 होता है, तो इसलिए हमने 3 की पावर 3 को ऐसे कर लिया, ठीक, इसका मनलब यह हो गया, a is equal to 2b, is equal to 3c, यह तो हुआ की नहीं हुआ, चुद हमको a की value तो b को भी c में convert करना है, और c को भी a में convert करना ठीक, सब को convert कर लेते हैं, तो इसलिए यह तो क्या हो जाएगा, 1 upon 3a, प्लस, 1 upon 2, अचा, यहाँ पे 2b लिखा हुआ, और 2b is equal to कितना दिया गया, a, तो इसको उनलुक क्या लिख लेंगे, सीधे a लिख लेंगे, ठीक, प्लस, अचा, यहाँ पे 4c की value चाहिए, लेकिन यह क्या हो जाएगा, a by 3 हो जाएगा, अब 4c चाहिए, तो इसलिए 4c की value 4a by 3 है, तो इसलिए यहाँ पर, क्या 3 by 4a नहीं हो जाएगा, ठीक, is equals to 25 by 24, अचा, यह यहाँ पर common मिला, one upon a common ले लिए, ठीक, जब यहाँ one upon a common ले लेंगे, अंदर क्या बचेगा, one upon 3, plus 1, plus 3 by 4, is equal to 25 by 24, इसका भी यहाँ ले ले लिजे, कितना आजाएगा, तो हलो आजाएगा, जब यहाँ 12 LCM आजाएगा, तो 3, 12, plus 12, 12, plus 4, 13, 12, तो 3, 9, ठीक, one upon a, is equal to 25 by 24, अच्छा देगो यहाँ, 12 दूनी, 24, यह तो बचेगे गया, अच्छा यह देखो, 12, 4, 16, 16, 9, 25 होता है, इसका मतलब, इधर यह बचादा, 25 upon a, is equal to 25 by 2, तो वह गया, 25 से 25 नहीं कट जाएगा, कट जाएगा न, इसका मतलब, a की वेल्यू कितनी आजाएगी, a is equal to 2, this is your answer, ठीक, अब देखिए दिया, जो हमारा अगला कुष्चन है, 6 पावर x, इसका टू 7 की पावर y, इसका टू 42 की पावर z, यहाँ से बचाद जब आपसे x की वेल्यू पूछ रहा है, अच्छा जब x की वेल्यू पूछ रहा है, तो निश्ची पी रूप से यह y और z के फॉर्म में पूछेगा, क्योंकि डारेक्ट तो कोई वेल्यू आ नहीं जाएगा, तो यह अगर हम लोग इसको, x equal to k माल ले, क्या माल ले, यह k के equal है, ठीक, इसका मनलब यह हो गया, 6 की पावर x x equal to k, तो यह 6 x equal to k, k की पावर, 1 upon x नहीं हो जाएगा, यह होगा कि नहीं होगा, ऐसे हो यह, 7 की पावर y, x equal to k, then 7 x equal to k की पावर, 1 upon y हो जाएगा, ऐसे विया, 42 की पावर, z equal to k, तो यहाँ से 42 की पावर, 1 upon z, यह से समझ में आई या नहीं आई, ठीक, अब देखो विया, जब इतनी वैलू आ गई, अच्छा, हम लोग क्या करते हैं, 42 x equal to क्या होता है, 42 x equal to kya 6 x 7 होता है या नहीं होता है, यह तो था 42 का मतलब, तो यह 42 की पावर कितना, 1 upon z, k की पावर, 1 upon z, is equal to k की पावर, 1 upon x, into k की पावर, 1 upon y, ठीक, इसका मतलब यह यह हो गया, k की पावर, 1 upon x, plus 1 upon y, बेश से मोने पर पावर, जुड़ती है, plus minus करने पर, into में ठीक, तो देखो यहाँ, यहाँ, k की पावर, 1 upon z, यहाँ, k की पावर, 1 upon x, plus 1 upon y है, इसका मतलब यह हो गया, कि दोनों के बेश तो समान हो गए, समान हो गए, कि नहीं समान हो गए, जब यह बेश समान हो गए, तो पावर भी इक्वल हो गए, इसका मतलब यह हो गया, 1 upon z, इसका टू, 1 upon x, plus 1 upon y, क्या यह चीज़ किलियर हुए, कि नहीं किलियर हुए, हमको वैलू किसकी चल रही है थी, एक्स की, जब यह एक्स की वैलू चीज़ ए, तो इसको इधर ले आएंगे, जब इसको इधर ले आएंगे, तो क्या हो जाएगा, 1 upon z, minus 1 upon y, इसका टू, 1 upon x, यहां से LCM ले लिए, जब यहां LCM ले लेंगे, तो y minus z upon y z, इसका टू, 1 upon x, तो यहां x की वैलू यहां से अगर हम लोग निकालेंगे, तो y z upon y minus z, यही आप लोगों का आंसर हो जाएगा, अब देखें भीया, अगला कुष्ण हमारे पास लिखा हुआ है, कुष्ण no.7, जब लोगों की बात करते हैं, देखें हर कुष्ण में कुष्णा कुष चेंज होता है, और इस टाइप के कुष्ण भीया, अक्सल लोगों को नहीं होते हैं, इसलिए इस टाइप के कई चरा है, तो भीया, इस टाइप के के कि लेटर लोगों, इसटाइप के, ठिक? तो भीया वेको, तू की पावर ए is करट्टू K, मतला है, ए इसक़र्टू K की पावर, वन अपान यह भीया, यह एसे था, वन अपान ए, आज़ अजब 3 इसकर्टू क्या होजाएगा, यह 2 था हो जाएगा कि इसको भी की पावर वन अबाद भी लिख सकते हैं कि 144 को लेट कर लेते हैं 144 इसके फैक्टर करना दो और तीन के फॉर्म में कि जब आप लोग दो तीन के फैक्टर करेंगे तो देखो भी याद है कि दो कि कितने हो जाएंगे और कि अगर अगर हम लोग ग्यान से देखें कि नौ शोला नामा 144 होता है कि इसका मंतब भी याई हो गया दो की पावर चार बुड़े तीन की पावर दो कि यह हुआ या नहीं हुआ है यह होगा ना अब यह इसकी वह लूप कर दिजिए वन अपान 44 के लूप क्या है के की पावर के की पावर वन अपान सी इसकर टू यह दो की इसकर टू क्या वन अपान के अब फोर लगा हुआ है तो फोर अपान टे हो जाएगा के की पावर फोर अपान एंटू के की पावर यहां पर टू है तो टू अपान बी हो जाएगा क्या है अब हीयोगो बेस डोनों जरब चूना सब्सक्राइब तुबेस हठा देते हैं तो यह क्या हो जाएगा मंद पान सी इसकरटू टू को रपान ए पलाशटू अपान ही अचा हमकल वालू किसकी चाहिए वालू तो इसको इधर ले आए एंड एक यह वान पान सी माइनेस पूर पान इसको टू अपान दी क्रिक एलस्यम लेंगे एलस्यम कितना जाएगा सी यह हो जाएगा कभी आज सी यह लेंगे यह क्या हो जाएगा इसका मतलब बीस क्वर टू हो जाएगा कि इसका मतलब बीश क्रिटू हो जाएगा तो ए अपान आए बैस लोड़स्यम प diye yo ठीक, इसमें को कोई डॉप नहीं होगा, अब देखिए भीया, अगला जो हमारा कुष्चन है, AQ अपान BQ की पावर 2X प्लस 4, B स्कॉयर अपान A स्कॉयर की पावर X Y2 प्लस 2, यहाँ पर हमसे X की वेलू पूछ रहा है, जब भाईया हमसे X की वेलू पूछ रहा है, तो इसको हम लोगों को कनवर्ट कर लेना पड़ेगा, A अपान B में, तो यहाँ अपान B में जब लोग कनवर्ट करेंगे, तो अचा होल क्यूब है या नहीं है, होल क्यूब है, इसका वाला थिरी से इसको मंटिप्लाइ कर देंगे, तो कितना हो जाएगा, तीन दूरी 6X प्लस तीन चबू 12, तो यहाँ यहाँ पर भी अपान A है, यहाँ पर A बन भी था, कोई बाद नहीं, अचा यह भी तो होल स्कॉर है, तो दो से उपर मंटिप्लाइ हो जाएगा, तो यह विया क्या हो गया, बी अपान A इसकार 2, X प्लस 4, अचा कहीं, आप लोग यह दो नहीं सोचे रहे, एक्स वाइटू था, तो यह एक्स कैसे बचा, देखो विया, जो से मंटिप्लाइ कर रहेते हैं, एक्स वाइटू इंटू 2, कड़ नहीं जाएगा, एक्स ही तो बचेगा, वही लिगा है, अब देखो विया, इधर A अपान B है, इधर B अपान A है, यह थोड़ा जंजट वाला, तो इसको विया, सेम कर लेते हैं, तो इसको विया, A अपान B, की पावर 6, X प्लस 12, इसकार 2, A अपान B है, देखो विया, जब कभी भी ऐसा करते हैं, तो पावर के साइन चेंज हो ज जाएगा, माइनस का X, माइनस का 4, ठीक, अब यह देखो दोलों के बेस्ट बराबर है, तो पावर भी इकल हो जाएगे, इसका मतलब यह हो जाएगा, 6X प्लस 12, इसकार 2, माइनस X, माइनस 4, यह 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 इधर ले आएए, जब यह इधर लाएंगे, तो कितना हो प्लस का जाएगा, और इधर आएगे, बाराचार, माइनस का 16, ठीक, फोर्टीनेव, 16 होगा, 16 होगा, ठीक, अब देखो दिया, X इसकार्ट यहां से कितना जाएगा, माइनस का 16 बटे, 7, यही आप लोगों का अंसर हो जाएगा, अब देखो दिया, अगला कुष्चन हमारा लिखा हुआ है, 3 की पावर, X प्लस 2, प्लस 3 की पावर, X माइनस 1, इसकल टू, 2268, X की वैलू आप लोगों से पूछ रहा है, तो इसको अं लोगों को तोड़ना पड़ेगा, ठीक, कैसे तोड़ना पड़ेगा, वो मैं बता र लिखेंगे, X 3 की पावर, X, इन्टू 3 की पावर, 2, ठीक, अच्छा, इसको क्या लिखेंगे, प्लस 3 की पावर, X, इन्टू, X 3 की पावर, माइनस 1, इसको लिखेंगे, अच्छा, माइनस किसी की पावर, माइनस 1 का मनलब, क्या 1 अपान 3 होता है, तो इसको 1 अपान 3 कर द मिलते सीधे इस पर टू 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 सिंग सेट अब आप लोग विए को द्यान से देखिए क्या थिरी की पावर एक्स कॉमन मिला है तो थिरी पावर एक्स कॉमन ले लिए ठीक क्या हुज़ेगा तीन तीन नौ प्लस एक बटे नौ एक बटे तीन बरावर 2268 ठीक इसको भी आप कर लेते हैं तो थिरी की पावार एक्स इंटू तिन त्या नौ नौ त्याज लेड़े अठटाइश वटे तीन बरावर 2268 इस से इसको कॉर दीजे थिरी से मंटिप्लाइप diffi कर देंगे जब यहां इसके इसको करेंगे तो चार से पहले काट कर देते हैं चार सते 28 चार पंजे 20 कितना बचेगा दो चप्ष तो चार चांग 24 दो चार सते 28 देखो यार साथ अठे शप्षाथ एक्कम साथ यह विए तीन उधर चला जाएगा तो तीन की पावर एक्स इसक्राइब टू तीन एक्कम तीन तीन अखे 242 दोसव तेंदादेज कि अच्छा क्या यह तीन की पावर चार नहीं होता है नहीं पांच और विए और पांच ही तो होता है तो आप लोग पूछ सकते हैं अब देखो विया यह जैसे बुष्ण लिखा हुआ है यहां पर इंफाइनाइट नहीं है इस चीज़ का आप लोग यहां रखिएगा जब कभी विया इस टाइप का सवाल आए तो आप लोगों क्या करना होता है यह जो भी बेस होता है माली माइनस वन अपान टू की पावर है यह अंसर होता है ठीक जहां पर यह विया बेस यह सिक्स लिखा तो सिक्स हो जाएगा एन कितनी बार यह रूट लगा वान टू थरी फोर फाइव सिट सेवन तो सेवन हो जाएगा ठीक यह नमबर आप मतलब कितनी टाइम रिपीट हुआ इस इस पर डिपेंट कलता है तो देखो यहां पर टू की पावर सेवन क्योंकि साथ का वान टू थरी फोर फाइव सिक्स सेवन माइनस वन अपान टू की पावर सेवन यह हो जाएगा ठीक इसका मतलब यह हो जाएगा है जार शेक्स की पावर ंवर कावलां गितना होता है कि दूनिवा दूनी चार दूनी आट वुनी शोला दूनी बत्तिस दूनी चौनसट दूनी एक 168 188 होता है 128 में से 1 माइनेस कर दीजी कितना हो जाएगा 127 बटे 128 यह भी आप लोगों का आंसर हो जाएगा इंफाइनाइट वाला अलग होता है और यह वाला अलग होता है यहीं दूनों में अंतर होता है ठीक चलों चाहिए यह तो स्लियर हो गया होगा ना अगर यहीं पर इसकी जगह प करके इन्फाइनाइट तो होता है यहां पर एक सब्सक्राइब कर देता तो जिए रीट है इस हो जाएगा तो यह यह वह यह रूट एक सब्सक्राइब प्लास रूट टेन प्लास रूट टेन इंफाइनाइट कर गया हुआ है अच्छा एक्स कुस्षन और देते हैं आप लोगों को हमने जो बताया हुआ था एक्सस कर टू रूट शिक्स माइने श रूट शिक्स प्लस रूड़ 6 यह बिन फाइनाइट तक रेया हुआ एक और बुस्टन ले लेते हैं यह गाइप लोगों को बता सकूं कि क्या अंतर होता है अब नोग नीचे से चलते हैं यहां पर इनके ऐसे फैक्टर करने हैं जिनका अंतर एक हो अगर विया माइनस लगा हुआ है तो आंसर छोटा वाला होता है कि जिनके फैक्तर का अंतर एक बनता हो कि इसको विया देख लें इसका बी एक बंता है तो इसको इनको क्या कर लेंगे दो गुड़े टिन जर शम्य प्लस लगा हुआ है तो संख्या बड़ा वाला आंसर होता है इसका मतब रूड थी यह आप लोगों का अंसर होगा है लेकिन विए आप लोग यह वताइए ईसमें किसी का इस relatively वो बन रहा है रूट और ऐसा люблю जो मतलबिस्कों पर प्रफेक्टृ लीओ कर सके नहीं बन रहा है जब यह नहीं बन रहा है तो देखते हैं कि नहीं कि तैने के स्क्वायर से जस्ट बढ़ा है कितने के स्क्वायर से जस्ट बढ़ा है कितने के स्क्वायर से बढ़ा है तो तीन हो जाएगा और कितने के स्क्वायर से छोटा है कितने के स्क्वायर से छोटा है तो यह चार के स्क्वायर से छोटा है या नहीं है तो इसका मतलब जो वेलू होगी तीन और चार के बीच में कि इन और चार के बीच में भी इसका अंसर होगा अधिक वहां पर आपसे आप से इस तरीके से भी पूछेगा इसका अंसर एक और दो के तीन और चार के बीच में होगा चार और पांच के बीच में इस तरीके से पूछे जा अब इसको इसको इधर ले आएंगे एक स्कॉयर माइनेस एक प्लस टेन इसका इसका अंतर एक आजाए नहीं हो रहे है इसका मतलब इसमें लगाएंगे और थियोरम में हम लोग क्या करते थे माइनेस भी फ्लस माइनेस रूट बी स्कॉयर माइनेस पर एक से अपान तू कि यह होता है एक्स के साथ तो प्लस वन वन प्लस माइनस रूट बी स्वार वन माइनस पूर इंटू टेन अपान तूए मतलब अब यह देखो जब आप लोग यहां से सिंप्लिफाइब करेंगे तो जो आप लोगों का आंसर होगा थिरी कॉइंट करके ही आएगा कि इत आप यहां यहां पर मैंने को ए सब्सक्राइब प्लस प्लस माइनस रूट द से मुचाली सब्सक्राइब और देखो है एक बार प्लस करेंगे तो छे के आसपास जाएगा यह तो यह चल प्लस एक साथिए इसका मजला हमारा थिन और चार्ण यह देगे विया जो कुस्टन लिखा हुआ यह आज का हमारा लाज कुस्टन रहेगा M की पावर B upon M की पावर C is equal to B plus C minus A M की पावर C upon M की पावर A is equal to C plus A minus B into M की पावर A upon M की पावर B A plus B minus C ठीक तो देखो वियार इसको हम लोग क्या करेंगे पहले इसको उपर कर ले जाते हैं तो यह हो जाएगा M की पावर B minus C की पावर B plus C minus A ठीक ऐसे इसको उपर कर ले जाएगे तो minus हो जाएगा तो M की पावर C minus A की पावर C plus A minus B into M की पावर A minus B की पावर A plus B minus C ठीक आज आप multiply हैं तो सारी पावर प्लस हो जाएंगी फ़ले multiply कर लेते हैं और सब को plus भी कर जाएंगे M की पावर या B की B से multiply करेंगे तो B स्कॉर ठीक, B की C से करेंगे तो plus का B C और minus का AB अब C से करेंगे तो minus का B C minus का B C और क्या हो जाएगा? minus का C स्कॉर प्लस का C A ठीक, ऐसे भी या इसकी multiply करेंगे तो क्या हो जाएगा? plus का C स्कॉर plus का C A और minus का B C A से कर लिए minus का C A minus का A स्कॉर plus का AB ठीक, चुक्षेखो M की बाद, M ही था सब इन में इसलिए हम लोग सबको सीधे डारेक्ट प्लस किये ले रहे हैं और multiply करते जा रहे हैं तो plus का A स्कॉर plus का AB और minus का AC minus का AB minus का B स्कॉर और plus का BC देखो भी यार आप इसमें देखो कुस कट रहा है BC से BC कट गया AB minus का और C स्कॉर से C स्कॉर कट गया A स्कॉर से A स्कॉर कट गया B स्कॉर से B स्कॉर कट गया ठीक यह BC कट जाएगा और हमारा जो बचा हुआ है इस AB से यह भी कट जाएगा और CA से यह कट जाएगा इस से यह B, C, B, C कहां गया आज के लिए हम लोग इतना ही रखते हैं, आप लोग वीडियो देखिएगा, और उसको लाइक किया करें, कमेंट किया करें, और दोस्तों में सेयर किया करें, ओके, थैंक यू.